Hello guys, welcome back to the new video. आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे अपकमिंग बाइक्स के बारे में कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में 2023 के अंदर कौन कौन सी बाइक लाइक लॉन्च होने वाली हैं न्यू और किस किस कंपनी की तरफ से आने वाली हैं। विदाउट टाइम वेस्ट के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप अपकमिंग बाइक्स का वेट कर रहे हैं तो आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में 2023 में कौन-कौन सी बाइक आने वाली हैं, किस-किस कंपनी की तरफ से। आपका ये सबका टॉपिक फेवरेट रहने वाला है because इस टॉपिक से रिलेटेड काफ़ी सारी कमेंटें यूट्यूब चैनल पर आती हैं। दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बाइक रहती है इस लिस्ट की हार्ले हीरो की तरफ से, जो कि कोलैबोरेशन में ये दोनों ही company Hero Harley Davidson X 440 को लॉन्च करने वाले हैं, जिसका आपको प्रोडक्शन रेडी मॉडल की पिक्चर्स भी जो है काफ़ी सारे लीक हो गई होंगी, जो कि आपने देख ली होंगी, जिसकी वजह से बाइक के सारे कंपोनेंट, सारे लुक डिज़ाइन, सारे फीचर जो है रिवील हो चुके हैं। ये bike Indian two wheeler market में 2023 में कंफर्म लॉन्च होने वाली है। लाइक मैं आपको लॉन्च डेट के बारे में बताऊं तो 3 जुलाई 2023 को ये bike Indian two wheeler market में लॉन्च हो जाएगी। सबसे पहले बात करें बाइक के लुक्स, डिजाइन और स्टाइल के बारे में, तो दोस्तों इस बाइक का लुक रोडस्टर टाइप का होने वाला है और इसमें आपको ऑल रेट्रो टाइप के कंपोनेंट देखने को मिलेंगे। बाइक के नाम से कंफर्म हो रहा है कि बाइक में आपको 440 सीसी का ऑयल कूल्ड इंजन देखने को मिलेगा, जो कि पावर जनरेट करेगा 35 टू 40 पीएस के आसपास, 35 एनएम के आसपास टॉर्क देखने को मिलेगा। बाइक में आपको असिस्टेंट स्लिपर क्लच ऑफर की जाएगी, ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप देखने को मिलेगा, जिनकी आपको लाइक राउंड शेप में फिनिशिंग देखने को मिलेगी। कंफर्टेबल सिंगल पीस सीट देखने को मिलेगी, टीएफटी इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलेगा राउंड शेप में, जिसके अंदर आपको सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर के साथ आपको स्मार्टफोन कनेक्टिविटी वाले सारे फीचर देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर काफ़ी अच्छे super wide tubeless tyre offer किए गए हैं। फ्रंट में आपको 100 सेक्शन का टायर देखने को मिलेगा, 140/70 सेक्शन का आपको रियर में टायर देखने को मिलेगा। बाइक के अंदर आपको फ्रंट में ट्विन पिस्टन कैलिपर देखने को मिलेंगे एंड रियर में single piston caliper. Upside down front forks bike के फ्रंट में देखने को मिलेंगे एंड रियर में आपको ट्विन शॉक ऑब्जर्वर सस्पेंशन दिए गए हैं। इस बाइक के अंदर आपको काफ़ी यूनिक टाइप के डायमंड कट एलॉय व्हील देखने को मिलेंगे, जिसकी वजह से बाइक का लुक काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो रहा है। ओवरऑल बाइक के लुक में काफ़ी अच्छी डिजाइन देखने को मिलने वाली है। ओके, ये बाइक टू व्हीलर फ्रेम पर देखने को मिलेगी। इंडियन टू व्हीलर मार्केट में ये बाइक बहुत जल्द आने वाली है, जैसे कि आप जो है प्रोडक्शन रेडी मॉडल की पिक्चर भी देख पा रहे हैं, जो कि रिसेंटली जो है हीरो प्लस हार्ले डेविडसन की तरफ से लीक हो चुकी हैं। ओके, इसका आप वेट कर सकते हैं। बाइक की प्राइस लगभग आपको 3 लाख के आसपास देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि रहती है होंडा की तरफ से Honda C B one twenty five R. Indian two wheeler market में होंडा की तरफ से कोई भी अभी तक लाइक रिसेंटली बाइक लॉन्च नहीं हुई है। होंडा के पास इंटरनेशनल मार्केट में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम बाइक्स हैं जिनको होंडा को लॉन्च करना चाहिए and most probably Honda C B one twenty five R को तो लॉन्च कर देना ही चाहिए, because Honda lover इस बाइक का काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं और 125 सीसी की बाइक है तो प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा लाइक कॉस्टली नहीं रहने वाले हैं। बाइक में काफ़ी सारे प्रीमियम कंपोनेंट देखने को मिलने वाले हैं, एडवांस फीचर हैं, जो कि मैं आपको मेन मेन फीचर एक्सप्लेन कर देता हूँ, ज़्यादा डीपली नहीं जाने वाला हूँ because video long हो जाएगा।
124.9 सीसी का इसमें आपको liquid cool four stroke four valve DOHC engine दिया जाता है इंटरनेशनल मार्केट में, जो कि पावर जनरेट करता है 14.7 एचपी की, 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क है एंड 125 सीसी के अंदर six speed gear box transmission है, बिकॉज बाइक का इंजन काफ़ी ज़्यादा रिफाइन है और रिलायबल है। ओके, बाइक के फ्रंट में अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स हैं 41 एम एम के। बाइक के रियर पार्ट में आपको single damper with preloaded adjustable monoshock suspension है एंड ये बाइक आपको स्टील डायमंड फ्रेम पर देखने को मिलती है। बाइक में 130 केजी का कर्ब वेट है, 10 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है, 140 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस है, 816 एम एम की आपको सीट हाइट देखने को मिलती है। फुल डिजिटल टाइप का आपको टी एफ टी टाइप का इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलता है, एल सी डी। साथ ही बाइक के आपको लाइक लाइटिंग सेटअप में ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप है। ओवरऑल बाइक के राउंड टाइप में आपको हेडलाइट देखने को मिलेगी एंड आपको काफ़ी शार्प फिनिशिंग के साथ इंडिकेटर भी आपको एलईडी ऑफर किए जाते हैं। काफ़ी अच्छे सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर के साथ आपको डुअल चैनल एबीएस का ऑप्शन प्रोवाइड कराया जाता है, जिसकी वजह से बाइक में सेफ्टी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। बड़े आराम से ये बाइक दोस्तों आपको 45 टू 50 के एमपीएल के आसपास माइलेज प्रोवाइड करा देगी, बिकॉज 125 सीसी का इंजन आपको दिया गया है। इसमें आपको इंस्ट्रूमेंट कंसोल एलसीडी देखने को मिलता है। बाइक के डिजाइन स्टाइल काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। डेफिनेटली होंडा को ये bike Indian two wheeler market में लॉन्च करनी चाहिए और अगर ये bike Indian two wheeler market में लॉन्च हो जाती है तो एक अपना अलग ही प्लेटफॉर्म सेट कर लेगी, जिसकी वजह से होंडा की लाइक काफ़ी सारी जो है सेल होने वाली है इस बाइक को लेकर, अगर लॉन्च हो जाती है तब। बाकी दोस्तों बात करते हैं हम नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि रहती है यामा की तरफ से, यामा की एम टी जीरो थ्री। वैसे तो यामा ने तीन चार बाइक को like Indian two wheeler market में डीलरशिप के थ्रू शोकेस कर दिया है कि ये बाइक आने वाली है, लेकिन मैं सिर्फ ओनली जो है एम टी जीरो थ्री की बात कर रहा हूँ। ये bike definitely confirm Indian two wheeler market में 2023 में ही लॉन्च होने वाली है। एक स्ट्रीट फाइटर बाइक है, इसमें आपको 300 सीसी के आसपास पावर का इंजन देखने को मिलेगा, जो कि मैं आपको मेन मेन फीचर जो एक्सप्लेन कर देता हूँ विद प्राइस। सबसे पहले बात करें पावर के बारे में, इसमें आपको 321 सीसी का इंजन देखने को मिलेगा, twin cylinder liquid cool four stroke DOHC four valve, जो कि पावर जनरेट करेगा 42 एचपी के आसपास, 29.6 एनएम के आसपास टॉर्क जनरेट करेगा। इसमें आपको BS six phase seven compliant engine देखने को मिलेगा। साथ ही आपको six speed gear box transmission, assistant slipper clutch, bike के फ्रंट में 37 एमएम के upside down front forks, rear part में लाइक आपको seven step adjustable preloaded suspension देखने को मिलेंगे। बाइक के आपको काफ़ी सारे कंपोनेंट एकदम नेक्स्ट लेवल देखने को मिलेंगे, बिकॉज बाइक में आपको quick shifter, dual channel ABS, traction control जैसे एडवांस फीचर देखने को मिलेंगे। वेरिएबल वेल एक्चुएशन टेक्नोलॉजी तो आपको यामा के अंदर देखने को मिलती है। ये 300 सीसी की बाइक है तो डेफिनेटली यामा इसमें ऑफर करेगा। बाइक में काफ़ी अच्छा लाइक इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलेगा, सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर के साथ डुअल चैनल एबीएस देखने को मिलेंगे। बाइक बड़े आराम से आपको 25 टू 30 के एमपीएल के आसपास माइलेज प्रोवाइड करा देगी। इसको परचेस कर सकते हैं। प्राइस के बारे में बात करूं तो इस बाइक के प्राइस आपको थ्री लाख थर्टी थाउजेंड के आसपास या फिर थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड के आसपास देखने को मिलेंगे।
इंडियन टू व्हीलर मार्केट में। ओके, अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि इस बाइक का इंडियन टू व्हीलर मार्केट में काफ़ी टाइम से वेट किया जा रहा है, लेकिन अभी तक इस बाइक की कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आई है, जो कि रहने वाली है अगेन होंडा की तरफ से, Honda C B R one fifty R. Sports segment की ये bike Indian two wheeler market में अगर होंडा लॉन्च कर देता है तो यामा की R one five V four, R one five M, साथ ही R S two hundred and Suzuki Gixxer S F one fifty, इन सारी बाइक को ये बाइक इजीली कम्पीट कर सकती है। उसका रीज़न सिर्फ एक यही है कि इस बाइक के प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंग इसमें फीचर काफ़ी ज़्यादा एडवांस दिए गए हैं। One forty nine point four C C का single cylinder liquid cool engine है, इसमें आपको 16.09 एच पी की पावर, 13.7 एन एम का टॉर्क देखने को मिलेगा। बाइक में 4 बल्ब दिए गए हैं तो बाइक के अंदर काफ़ी अच्छी पावर देखने को मिलेगी। 6 स्पीड गियर बॉक्स ट्रांसमिशन है तो इंजन में रिफाइनमेंट एंड रिलायबिलिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। फ्रंट में अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स हैं। बाइक के रियर पार्ट में लाइक काफ़ी अच्छे आपको एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन दिए गए हैं। गोल्डन फिनिशिंग के साथ आपको upside down front forks offer किए जाएंगे। बाइक के अंदर काफ़ी अच्छे डायमेंशन हैं। 160 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस, 782 एम एम की सीट हाइट, साथ ही आपको 139 केजी का वेट, 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलेगी। बाइक में आपको फुल्ली डिजिटल टाइप का इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलेगा, सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर के साथ विद स्मार्टफोन कनेक्टिविटी वाले फीचर भी ऑफर किए जाएंगे। ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप है, इसमें आपको प्रोजेक्टर हेडलाइट देखने को नहीं मिलेगी, ओनली एलईडी हेडलाइट देखने को मिलेगी फ्रंट में, जो कि काफ़ी यूनिक है। बाइक में आपको काफ़ी अच्छे सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाएंगे, जो कि राइडिंग करते समय आपको रोड पर काफ़ी अच्छी ग्रिप प्रोवाइड कराई देंगे। साथ ही इसमें आपको सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से डुअल चैनल एबीएस दिए गए हैं, जो कि काफ़ी अच्छी आपको सेफ्टी देखने को मिल जाएगी बाइक में। दोस्तों बाइक बड़े आराम से आपको 40 टू 45 के एम पी एल के आसपास माइलेज प्रोवाइड करा देगी। इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस 1,45,000 के आसपास रहने वाले हैं और ऑन रोड ये बाइक आपको 1,80,000 या फिर 1,85,000 के अराउंड पड़ने वाली है। इस बाइक का आप वेट कर सकते हैं। इंडियन टू व्हीलर मार्केट में ये बाइक प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से बेटर वैल्यू फॉर मनी रहने वाली है, बिकॉज फीचर काफ़ी अच्छे एडवांस दिए गए हैं। ओके, अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि दोस्तों बजाज और ट्रायम्फ दोनों ही कोलैबोरेशन में इस बाइक को लॉन्च करने वाले हैं, जिसका नाम आपको बजाज ट्रायम्फ 250 देखने को मिल सकता है। ओवरऑल नाम से ही पता लग रहा है कि बाइक में आपको 250 सीसी का इंजन देखने को मिलेगा। इसमें आपको पावर देखने को मिलेगी 24 बी एच पी के आसपास, 6 स्पीड गियर बॉक्स ट्रांसमिशन देखने को मिलेंगे बाइक में। बाइक बिल्कुल रेडी टू लॉन्च है। इस बाइक का इंडियन टू व्हीलर मार्केट में कई बार टेस्टिंग के दौरान लाइक फोटो और पिक्चर्स लीक हो चुके हैं, जो कि आप इस वीडियो के अंदर देख पा रहे होगे। बाइक में ब्रेक आपको डुअल चैनल एबीएस देखने को मिलेंगे। बाइक में काफ़ी अच्छे सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेंगे मल्टीपर्पज़ वाले एलॉय व्हील के साथ। बाइक में फ्रंट टायर आपको 110/90 एम एम का देखने को मिलेगा। बाइक का रियर टायर 140/70 एम एम का देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर है ब्लॉक पैटर्न के साथ। बाइक के फ्रंट में अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स है, रियर पार्ट में मोनोशॉक सस्पेंशन। बाइक के अंदर आपको राउंड शेप में एलईडी हेडलाइट देखने को मिलेगी एंड आपको राउंड शेप में ही एलईडी लाइट्स का सेटअप देखने को मिलेगा। All like indicator, rear tail light and front headlight आपको सारी की सारी आपको एलईडी ऑफर की जाएंगी विद राउंड शेप में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है।
बाइक के अंदर आपको कर्ब वेट देखने को मिलेगा 150 टू 170 केजी के अराउंड एंड बाइक में आपको 180 टू 190 के आसपास ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलेगा। 810 mm की सीट हाइट, 12 टू 15 लीटर के आसपास फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलेगी। बाइक बड़े आराम से आपको 30 टू 35 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज प्रोवाइड करा देगी। इस बाइक के ex showroom price Indian two wheeler market में दो लाख चालीस हज़ार या फिर दो लाख पचास हज़ार के आसपास देखने को मिलेंगे। और ऑन रोड इस बाइक की प्राइस आपको इंश्योरेंस विद आरटीओ चार्ज लगा के दो लाख सत्तर हज़ार या फिर दो लाख अस्सी हज़ार के आसपास देखने को मिलेंगे। मार्केट में ये बाइक बहुत जल्द आने वाली है, इस बाइक का वेट कर सकते हैं। ओके, बाकी दोस्तों यही कुछ बाइक्स थी, लाइक टॉप फाइव बाइक्स थी जो कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च हो सकती हैं 2023 में, आप वेट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना। मिलते हैं आपसे अगले एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए bye bye and take care.